हेलो मित्रों, नमस्कार। मैं पंडित संजय आर शास्त्री फिर से अपने YouTube channel doctor Sanjay Shastri में उपस्थित हैं। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःख भाग भवेत्। सबके लिए इस संसार में सुख शांति आए, सभी सुखी हों, सभी संपन्न हों, सभी स्वस्थ हों। इन्हीं शुभ शुभकामनाओं के साथ हम अपने यूट्यूब चैनल में उपस्थित हैं। आज हम लोग बात कर रहे हैं आने वाले ट्वेंटी ट्वेंटी नव वर्ष हम सब के लिए कैसा वर्ष रहेगा। आज से आपके बीच में प्रत्येक दिन एक वीडियो होगा और बारह राशि का अलग अलग ट्वेल्व जो हॉरोस्कोप है इसके अलग अलग आपके फल मिलेंगे, बताए जाएंगे। तो आपसे आग्रह है कि आप प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको पहला वीडियो आपके तक पहुंच जाए और आप उसे जान सकें, देख सकें, सुन सकें। आज हम लोग बात कर रहे हैं सबसे पहला राशि मेष राशि ट्वेंटी ट्वेंटी। ट्वेंटी ट्वेंटी अपने आप में एक बहुत बड़ा वर्ष है हमारे लिए और बहुत सुंदर वर्ष है। ये पूरा इक्वल रखने वाला है संसार को, पूरे ब्रह्मांड को इक्वल रखने वाला है। इसमें एक और बात करेंगे, ट्वेंटी ट्वेंटी में सत्ता पक्ष में कोई परिवर्तन कहीं भी नहीं आ रहा है। अगर ट्वेंटी ट्वेंटी में आ, कोई भी इलेक्शन किसी भी आ, दुनिया में किसी भी कंट्री में हो रहा हो तो हमें लगता है सत्ता में कोई परिवर्तन नहीं आएगा, क्योंकि यथावत रहेगा, कोई चेंजेस नहीं है, क्योंकि ये वर्ष बड़ा ही अद्भुत वर्ष आ रहा है। इसलिए आज हम लोग बात करेंगे सबसे पहले मेष राशि के लिए एरिश, अंग्रेजी में इसे एरिश कहते हैं। मेष राशि जिसके स्वामी मंगल है, और मंगल का इस वर्ष में सबसे अच्छी बात कि वर्ष के साथ अच्छे पोजीशन में बैठे हुए हैं, जिसके कारण इस राशि वालों के लिए सबसे अच्छी बात है कि पूरा वर्ष धन के दृष्टि से, स्वास्थ्य के दृष्टि से, संतान के दृष्टि से, और अगर बच्चे हैं एजुकेशन की बात करते हैं, चाहे कोई भी व्यक्ति एजुकेशन की बात है, सारे दृष्टि से समान रखने वाला है, कोई नुकसान किसी के लिए नहीं है। लेकिन हाँ हाँ जी, तो ये नया वर्ष में हम घर का, भवन का, ज़मीन का कोई भी परिवर्तन चाहते हैं तो इस मेष राशि वालों के लिए बड़ा सुंदर योग है। निश्चित रूप से परिवर्तन होगा, ये अच्छे योग बनेंगे। लेकिन ग्यारह मई से शनि वक्री हो रहे हैं इस राशि के लिए, इस राशि मेष राशि के लिए, तो थोड़े से अपने कर्मचारी वर्ग में अपने कर्मचारी वर्ग में थोड़ा सा मतभेद हो सकता है, परिवार में हल्का सा मतभेद हो सकता है, इसलिए ध्यान रखें। लेजीपन बढ़ सकता है, आलस बढ़ सकता है, उस आलस को दूर करें, प्रयास करें कि दूर हो, नहीं तो निश्चित रूप से उससे काम में, परिवार में थोड़ा सा क्लेश और काम में भी थोड़ी सी स्थिरता आ जाएगी। तो प्लीज़ प्रयास करें कि ग्यारह मई के बाद ये थोड़ा सा ध्यान रखें, क्योंकि चौदह मई से फिर से बृहस्पति जा कर के वक्री हो रहे हैं, उनका दृश्य गोचर में आ रहे हैं, मेष राशि वाले के गोचर में आ रहे हैं। तो बृहस्पति के गोचर में आना संतान पक्ष के लिए बड़ा उत्तम है। संतान से प्रेम, संतान से कोई मनमुटाव चल रहा है उसमें अच्छे के लिए है, क्योंकि बृहस्पति अच्छे आ, कहा जाता है कि किम कुर्वन्ति ग्रह सर्वे यस केंद्रे बृहस्पति, बृहस्पति गोचर केंद्र में आ रहे हैं, तो निश्चित रूप से हमें लगता है कि संतान पक्ष के लिए, एजुकेशन पक्ष के लिए, विद्या बुद्धि के लिए, और सबसे बड़ी बात है कि कोई नौकरी का आ, तलाश कर रहा है, खोज कर रहा है, उसके नौकरी प्राप्ति के लिए भी कहीं ना कहीं चौदह मई के बाद ये चीज़ें शुरू हो रही हैं। लेकिन ग्यारह मई में शनि जो बकरी हो रहे हैं वो हमारे को लगता है कहीं ना कहीं वो मुश्किल पैदा करने वाले हैं, लेजीपन पैदा करने वाले हैं, ज्वाइंट पेन पैदा करने वाले हैं, ज्वाइंट में दर्द हो सकता है, पैर पेट सिर में परेशानी आ सकती है। तो इसके लिए सावधानी रखें, प्लीज़ प्रयास करें कि इसमें योगा पर ध्यान दें। और सबसे अच्छी बात है कि इस पे हमें अपने खान पान, आहार व्यवहार की शुद्धता पर ध्यान दें, सबसे अच्छी बात। देखिए दूसरी बात हम देख रहे हैं, पारिवारिक जीवन इस बीच में आपका कैसा है, क्या है, किस प्रकार से आप कर पा रहे हैं। इसके लिए कहा जाता है कि शनि महाराज, जो मंगल महाराज हैं, ये वर्ष में मेष राशि वालों के लिए मंगल ब्लड का कारक है शरीर में, तो हमारे लिए कहा जाता है कि अगर आप पीछे कुछ वर्षों से ब्लड से रिलेटेड परेशानियों से परेशान हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा परेशानी जैसे शुगर है, बीपी है, कोलेस्ट्रॉल है, इन सब में कहीं ना कहीं आपको ट्वेंटी ट्वेंटी जो ये नया वर्ष आ रहा है, ये सभी आपके लिए हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा टाइम आ रहा है, क्योंकि मंगल प्यूरिफाई होकर के आपके जीवन में परिवर्तन कर रहे हैं और आपके सारे ब्लड के सर्कुलेशन को ठीक करने वाले हैं, जिससे आपके स्वास्थ्य पे बहुत असर पड़ता है और वो पॉजिटिव असर पड़ता है, जिससे आप हेल्दी और अपने आप को कंफर्टेबल फील करते हैं हेल्थ के माध्यम से। दूसरी चीज़, इस वर्ष में हम देख रहे हैं कि चौदह मई के बाद आपका योग किसी बड़े व्यक्ति से आ, कहीं आ, संपर्क बन रहा है, जिसके कारण आपके कुछ रुके हुए काम अपने आप बन जाते हैं और उसका कारण कोई ना कोई आपके फ्रेंड फैमिली में ही है जो एक योग बनाता है, जो मिलता है, बड़े लोगों से संपर्क में आने का योग बनता है। दूसरी चीज़, कुछ यात्रा की संभावना उस समय पर, यानी कि मई के बाद यात्रा की संभावना अच्छी बन रही है। अगर आप फैमिली वाले हैं, मेष राशि वाले, तो ये दिखा रहा है कि अपने फैमिली के साथ निश्चित रूप से कहीं ना कहीं टूर पर घूमने के लिए योग बनता है कि आप घूम सकते हैं और ये यात्रा आपके लिए बड़ा अच्छा होगा। तो अगर ऐसा बात बनता है तो आप ज़रूर प्लान करें, क्योंकि ट्वेंटी ट्वेंटी आपके लिए बहुत ही उत्तम समय लेके आ रहा है। सबसे बड़ी बात इसमें एक और बात हम लोग कर सकते हैं कि स्वास्थ्य के अनुसार आपका ये जीवन कैसा है। तो स्वास्थ्य के अनुसार जैसे मैंने बताया कि बिल्कुल ही ठीक है, कोलेस्ट्रॉल, बीपी और शुगर इत्यादि परेशानियों से आप निजात पाने वाले हैं, कोई तरह का कष्ट नहीं है, क्योंकि मंगल आपको सपोर्ट कर रहे हैं, इसमें आपके साथ खड़े हैं। इसमें इस वर्ष में हमें करना क्या चाहिए? हमें करना ये चाहिए कि इस वर्ष में एक संकल्प लें कि प्रत्येक मंगलवार के दिन हमें शाम के शाम या सुबह, यानी कि मॉर्निंग टू इवनिंग इन बिटवीन जब भी हमारे को समय मिलता हो, हमें मंदिर जाना चाहिए और हनुमान जी को स्पेशली बूंदी का प्रसाद या बेसन के लड्डू का प्रसाद, और प्रयास करें लड्डू अगर चढ़ाते हैं तो कम से कम ग्यारह लड्डू जरूर चढ़ाएं, क्योंकि हनुमान जी ग्यारहवां रूप हैं और रुद्र के, तो इसलिए ग्यारह लड्डू का भोग जरूर लगाएं। और अगर बूंदी का प्रसाद है तो प्रत्येक दिन बूंदी का प्रसाद लाएं। और महीने के ध्यान रखें, प्रत्येक महीने में आप एवरी वीक जाएं बारह महीने तक, लेकिन महीने के फर्स्ट या लास्ट वीक में ये ज़रूर प्रयास करें कि हनुमान जी को सिंदूर, पीला सिंदूर उनका पसंदीदा कहा जाता है पसंदीदा सिंदूर से बड़ा खुश होते हैं, तो उनको सिंदूर उनके ऊपर चढ़ाएं, जिसको हम लोग छोला बोलते हैं, ज़रूर चढ़ाएं महीना में एक बार। ये आपके लिए सेहत के लिए सबसे अच्छा होगा। और सबसे बड़ी बात है कि जब शनि आपका जो मई में ग्यारह तारीख से चेंज हो रहे हैं, जिसके कारण शत्रु बढ़ रहे हैं, छोटे लोगों से चाहे बड़े लोगों से, ऑफिस में, घर में जो पारिवारिक अनबन बढ़ रहा है, उसमें आपको बहुत बड़ी रक्षा मिल सकती है कि शत्रु का पराभव कम हो सकता है। इसलिए आपको ये काम करना चाहिए। क्या नहीं करना चाहिए इस वर्ष में, आप ध्यान रखें। क्या नहीं करना चाहिए, सबसे बड़ी बात है तत्क्षण आप में उतावलापन आएगा मई के बाद, तो उतावलापन आपके अंदर नहीं आना चाहिए। जैसे कोई भी आपको गुस्सा दिलाता हो तो आप प्रयास करें कि नहीं मुझे इसको सहना है और उसको प्रेजेंट नहीं करना है। आप बचा बचें, गुस्सा से बचें, सबसे अच्छी बात। और दूसरी अच्छी बात कि किसी की बात सुन करके उसको आगे बढ़ाने से बचें, उससे आपका नुकसान होगा, क्योंकि ये शनि का स्वभाव है जो पर निश्चित रूप से इस तरह के बात को इधर की बात उधर, उधर की बात उधर से आप बचें, ये आपको नहीं करना चाहिए। इस दिन में, इस वर्ष में आपके लिए सबसे अच्छा महीना कौन होगा? सबसे अच्छा महीना आपका जनवरी होगा, मार्च होगा, मई होगा, जुलाई होगा और उसके साथ साथ आपका महीना सितंबर। ये जो महीना है जनवरी, मार्च, मई, जुलाई और सितंबर, ये आपके लिए बहुत ही उत्तम मंथ हैं। इस मंथ में आप कोई भी कार्य करें आपका काम बनेगा। नंबर क्या है आपके लिए इसमें सबसे अच्छा? आपके लिए इसमें सबसे अच्छा नंबर एक और तीन। ये न्यूमरोलॉजी के हिसाब से नंबर एक और नंबर तीन, इस नंबर की आप गाड़ी ले सकते हैं, इस नंबर के आप घर ले सकते हैं। एक न्यूमरोलॉजी के हिसाब से नंबर आपके लिए बहुत ही इस वर्ष में लकी होकर ले आ रहा है। कलर आपके लिए सबसे अच्छा क्या होगा? कलर इस वर्ष में सबसे अच्छा आपके लिए रेड कलर होगा और pink colour and white colour, ये तीन कलर आपके लिए सबसे लकी कलर होंगे। इस कलर के आपके पास अगर आप लेडीज हैं, माता माताएं बहनें हैं, तो आप पर्स रखें, घड़ी का बेल्ट रेड रखें, ये आपके लिए फ़ायदा हो सकता है। या अगर कोई भी पुरुष हैं तो प्रयास करें कोई ना कोई एक रेड चीज़ अपने पास, और ज़्यादा कुछ नहीं तो एक रोड रेड छोटा सा कपड़े का टुकड़ा भी अपने वॉलेट में रखें, उससे भी आपके लिए बहुत अच्छा होगा। तो या रेड वस्त्र पहने सबसे अच्छा होगा, या आप, आपके ऊपर निर्भर करते हैं। रेड कलर, वाइट कलर और पिंक कलर आपके लिए सबसे उत्तम कलर है इस वर्ष में। इसका आप प्रयोग करके देखें, आप फायदे में होंगे। दूसरी, इस वर्ष में आपको इस वर्ष में आपको सबसे अच्छी चीज़ एक और बात मैं बताना चाहूँगा कि वर्ष में शुरुआत से लेकर के अंतिम तक अगर मैं ट्रैक रिकॉर्ड आपका निकाल करके देखूं तो आप 90% पॉजिटिव रहेंगे। टेन परसेंट समय के ग्रह चक्कर के साथ थोड़ी सी परेशानी, वही लेजीपन, आलसपन, गुस्सा, क्रोध, थोड़ा सा अनबन, ये सब रह सकता है। इन सब से बचने के लिए मैंने आपको उपाय बताया, आप जरूर करें। और जो नया वर्ष आ रहा है, ये नव वर्ष के अभी से आपको मेरे यूट्यूब चैनल के माध्यम के साथ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। मैं प्रयास करता हूं कि आप मेरे वीडियो को अवश्य देखें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको मेरा दूसरा आपको वीडियो मिल सके। अगला हम लोग कल हमारा वीडियो होगा वृष राशि, टॉरस राशि के।